Gautam Buddha के समय में मोहन नाम का एक व्यक्ति था। मोहन एक धनी व्यापारी था जिसके पास अपार धन दौलत भरा परिवार और समाज में बहुत मान सम्मान था। उसके पास वह हर चीज था जिसे लोग पाने की इच्छा रखते हैं, मगर फिर भी मोहन भीतर से बहुत दुखी रहता था। उसे यह समझ नहीं आ रहा था कि इतनी संपत्ति और सुख सुविधाएं होने के बावजूद मैं क्यों अशांत और उदास रहता हूं। मोहन की आत्मा दुखी और चिंतित रहता था और किसी भी चीज में मन नहीं लगता था। मोहन को लगता था कि उनके जीवन में कुछ तो कमी है, लेकिन वह यह नहीं समझ पा रहा था कि वह कमी क्या है। मोहन अपने जीवन में संतुष्टि की तलाश में बहुत कोशिश करता था। उसने कई साधु संतों से सलाह लिया, बड़े बड़े विद्वानों से मिलकर अपने प्रश्न का उत्तर पूछे, मगर उसे कहीं भी संतोषजनक उत्तर नहीं मिला। सब उसे अलग अलग रास्ते बताते, लेकिन कोई भी उसकी आत्मा की बेचैनी को दूर नहीं कर सका। मोहन के मन की शांति जैसे खो चुकी थी। एक दिन मोहन को किसी से पता चला कि गौतम Buddha पास के ही एक गांव में ठहरे हुए हैं। Buddha के बारे में सुनने में आया था कि वे एक महान संत हैं जिन्होंने जीवन के गहरे सत्य को समझा है। लोग कहते थे कि Buddha के उपदेशों में जीवन के सबसे कठिन प्रश्नों का हल छुपा है। यह सुनकर मोहन के मन में आशा की किरण जागी। मोहन सोचा कि शायद Buddha ही मुझे मेरी बेचैनी का कारण समझा सकता है और मुझे शांति प्राप्त करने का रास्ता दिखा सकेंगे। अगले दिन मोहन Buddha से मिलने उनके ठहरने के स्थान पर पहुंचा, जहां Buddha काफी दिनों से ठहरे हुए थे। वहां बहुत से लोग पहले से ही Buddha के उपदेश सुनने के लिए एकत्रित थे। मोहन ने वहीं थोड़ी देर इंतजार किया और जब उसे बोलने का मौका मिला तो वह Buddha के पास गया और उनके चरणों में बैठकर विनम्रतापूर्वक से बोला, भगवान, मेरे पास सब कुछ है, धन, परिवार और समाज में प्रतिष्ठा, लेकिन फिर भी मैं भीतर से बहुत दुखी रहता हूं। मेरा मन हमेशा अशांत और बेचैन रहता है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मेरे दुख का कारण क्या है। कृपया आप मुझे यह बताइए कि मैं इतना दुखी क्यों रहता हूं और मुझे इस दुख से कैसे मुक्ति मिल सकता है। Buddha ने मोहन की ओर ध्यानपूर्वक देखा और Buddha के चेहरे पर एक हल्की मुस्कान थी और उनकी आंखों में गहरी दया भी थी। उन्होंने धीरजपूर्वक कहा, मोहन, तुम जो दुख महसूस कर रहे हो उसका कारण तुम्हारे भीतर ही है। यह संसार तृष्णा से भरा हुआ है, इच्छाओं से भरा हुआ है। जब तक तुम्हारी इच्छाएं बढ़ती रहेंगी तब तक तुम्हारा मन अशांत रहेगा। तुम्हारी यह सोच गलत है कि बाहरी वस्तुएं, धन संपत्ति और मान सम्मान तुम्हें हमेशा सुख दे सकते हैं, तो तुम्हारा सोच गलत है। मोहन ने आश्चर्य से पूछा, लेकिन भगवान, क्या यह संभव नहीं है कि जो कुछ मेरे पास धन दौलत है उससे मुझे सुख मिल सके? लोग तो यही कहते हैं कि धन और प्रतिष्ठा से सुख मिलता है। Buddha ने धीरे से सिर हिलाते हुए उत्तर दिया, मोहन, यह संसार भ्रम उत्पन्न करने वाला है। जो सुख तुम्हें धन, संपत्ति और बाहरी चीजों से मिलता है वह अस्थायी है, जो अधिक दिन या अधिक समय तक नहीं रहने वाला है। ये एक तरह का भ्रम है जो थोड़े समय के लिए मन को संतुष्टि देता है, मगर वह संतुष्टि जल्द ही समाप्त हो जाती है। फिर तुम्हें और अधिक धन, संपत्ति चाहिए होता है और यही चक्र चलता रहता है। तुम्हारी इच्छाएं कभी समाप्त नहीं होती, यही तुम्हारे दुख का मूल कारण है। मोहन यह सुनकर सोच में पड़ गया। मोहन फिर से पूछा, तो फिर भगवान, मुझे क्या करना चाहिए? मैं कैसे अपने मन को शांत कर सकता हूं? Buddha ने मुस्कुराते हुए कहा, सबसे पहले अपने भीतर की इच्छाओं और मोह को पहचानो। ये समझो कि सभी इच्छाएं क्षणिक होती हैं, जो क्षण भर स्थिर रहता है। इच्छाएं आती हैं और चली जाती हैं। तुम्हारा दुख इस बात में है कि तुम इन इच्छाओं से जुड़ जाते हो और उन्हें पकड़ने की कोशिश करते हो। जब तुम अपने मन को इन इच्छाओं से मुक्त करोगे तभी तुम्हें सच्ची शांति प्राप्त होगी। मोहन ने गहरी सांस ली और बोला, भगवान, मैं समझ रहा हूं कि इच्छाएं मुझे बांधती हैं, लेकिन मुझे यह भी बताइए कि मैं इन इच्छाओं को कैसे नियंत्रित कर सकता हूं। मेरा मन इतना अशांत है कि इसे शांत करना बहुत ही कठिन है। Buddha ने जवाब दिया, यह सही है कि मन को शांत करना आसान नहीं है, लेकिन यह असंभव भी नहीं है। मन की अशांति को दूर करने का मार्ग ध्यान और समझ से होकर जाता है। ध्यान के माध्यम से अपने मन को शांत करो, अपनी सोच को नियंत्रित करो और अपने भीतर के सत्य को अनुभव करो। जब तुम ध्यान में स्थिर हो जाओगे तो तुम्हारे भीतर की अशांति कम हो जाएगी और तुम्हें सच्ची शांति का अनुभव होगा। Buddha ने आगे कहा, इस संसार में परिवर्तन स्वाभाविक है। हर चीज बदलती रहती है। कोई भी चीज स्थायी नहीं है, ना ही तुम्हारे पास धन दौलत, ना ही संबंध और ना ही जीवन की अन्य शरीर संबंधी वस्तुएं। यदि तुम इस सच्चाई को स्वीकार कर लोगे कि जीवन में कुछ भी स्थायी नहीं है, तो तुम्हारे मन से मोह और तृष्णा का अंत हो जाएगा। यही सत्य को समझने का मार्ग है। मोहन Buddha की बातों को ध्यान से सुन रहा था। उसे महसूस हुआ कि जो बातें Buddha कह रहे हैं वे बिल्कुल सत्य हैं। तब मोहन ने ठान लिया कि वह अपनी इच्छाओं और मोह को त्यागने का प्रयास करेगा। उसने Buddha से आग्रह किया, भगवान, कृपया मुझे सही मार्ग दिखाइए। मैं आपकी शरण में आना चाहता हूं और मैं अपने मन की अशांति से मुक्त होना चाहता हूं। Buddha ने मोहन को ध्यान और साधना की विधि बताई और उसे सत्य के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित किया। मोहन ने Buddha की शिक्षा को अपने जीवन में अपनाने का संकल्प लिया और उसने अपने दैनिक जीवन में ध्यान करना शुरू किया और धीरे धीरे उसने अपनी इच्छाओं और मोह को नियंत्रित करना सीख लिया। समय के साथ मोहन के भीतर की बेचैनी कम होने लगी। उसका मन शांत हो गया और उसने महसूस किया कि सच्चा सुख बाहरी वस्तुओं में नहीं, बल्कि आत्मा की शांति में है।
मोहन ने अपनी जीवन शैली में सादगी और संयम को अपनाया और अब वह अपने जीवन में सच्चे सुख का अनुभव करने लगा। गौतम Buddha के उपदेशों ने मोहन को जीवन का सच्चा अर्थ समझाया और मोहन अपने दुख से मुक्ति पाई। मोहन का जीवन अब पहले की तुलना में बहुत ही शांतिपूर्ण और संतुष्टिपूर्ण था। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि बाहरी चीजें जैसे धन, संपत्ति और प्रतिष्ठा से असली सुख नहीं मिलती। असली सुख हमारे मन और आत्मा की शांति में होता है। इच्छाओं और तृष्णा, लालसा से मन अशांत हो जाता है और जब तक हम उन पर काबू नहीं कर पाते तब तक हम दुखी रहते हैं। गौतम Buddha ने सिखाया कि सच्चा सुख पाने के लिए हमें अपनी इच्छाओं और मोह को छोड़कर ध्यान और समझ के साथ जीवन जीना चाहिए। चीजें हमेशा बदलती रहती हैं और अगर हम इस सच्चाई को स्वीकार कर लेंगे तो हमारे मन की अशांति दूर हो जाएगी। दोस्तों, आपने आज की इस वीडियो से क्या सीखे वो हमें कमेंट में बता सकते हैं। इसी के साथ मैं उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को उस इंसान को शेयर करें जिसको ये कहानी सुनने की ज़रूरत है और उसी के ठीक बाद चैनल को सब्सक्राइब करें ले। तो चलिए मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो में नई मैसेज के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। धन्यवाद और नमो बुद्धाय।